नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चिरपरीचित दोस्तों पस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महतोपुनी जानकारी को ले करके जी हाँ विश्व में सबसे ज्यादा परसेंटेज है कहीं पर अगर डाइबिटीज की तो वह इंडिया में है और इसका रीजन है हमारा सही खान पानना होना सही धंग से अपनी दिन चर्या का पालन नहीं करना डाइबिटीज ये तो खुद ही आप जानते हैं कि बहुत ही खतरनाक बी में इसके अलावा हाट की प्रोब्लेम होना आपको यानि कि आपको हाट अटेक भी आ सकता है हाट की प्रोब्लेम होने लगती है इसके अलावा ब्रेन हैमरेज जैसे बहुत सारे प्रोब्लेम्स आपको क्रियेट होने लग जाती है धीरे-धीरे समय के साथ इसलिए डाइब मीठे का सेवन खास करके चीनी का शुगर का जो वाइट शुगर होता है इसका सेवन बहुत ज्यादा मात्रा में न करें इसकी जगह पे गूर का सेवन करें तो वो ज्यादा बेहतर होता है या फिर शहद का शहद में भी ध्यान रखें कि मिलावटी अभी ज्यादा तर मिलता ह है बाजार में आपको अगर मिल पाए तो ओरजिनल लेने की ही कोशिश करें और सबसे अच्छा है कि आप बैलेंस रखें खाने में ना अत्यधिक मीठा खाएं और ना ही अत्यधिक तीखा खाएं बैलेंस होना बहुत जरूरी है डाइबिटीज अगर किसी को हो ही जाए तो व उसको चलने दीजिए उन दवाओं को चलने दीजिए इसके साथ साथ आप एक देशी आउश्रधियम बता रहे हैं जिसका प्रयोग कीजिए आपकी डाइबिटीज धीरे धीरे नेचुरली ढंक से कंट्रोल होने लग जाएगी और कंट्रोल हो जाएगी अगर आप नियमित से फॉलो करना होगा इसी के साथ साथ आपको किवल और शधी लेने से कुछ नहीं होना है आप अपने खान पान को भी कंट्रोल कर लें क्योंकि आपको प्रोब्लेम हुई है डाइबिटीज हुई है तो जरूर आपके दिन चरिया में आपके खान पान में कुछ ना कुछ त आते हों एकसरसाइज ना करते हों पैदल बिल्कुल ना चलते हों मौनिंग वॉक पे भी नहीं जा पाते हों बोडी से यानि कि आपके उर्जा का मिस्काशन नहों पा रहा हो यह भी एक मुख्य बचा होती है तो इसका आप पता लगाएं आप खुद ध्यान करें कि आपका आप क्यों हो राया है आप खान पान सहीनी ले पा रहे हैं पता होता है सभी को कहा यह मोशली को प्रोब्लेम हो जाते है तब आपको उसका उन्हें जबृष को मैं आपको बता चुका हूं इसको सबसे पहले आप बन कर दीजिए अगर आप बहुँझ बहुत ज्यादा भाह और पसीने के रूप में गंदगी भी बाहर निकले उसी के साथ साथ शरीर से ताकि आप स्वस्थ रहें इसके बावजूद किसी को अगर हो गया है डाइबिटीज तो उन्हें एक हमारे देश में मिलने वाला फूल है बहुत ही अच्छा गड़हूल का फूल जिहां गड़हूल के फूल का आपको लाना है पत्तों को तोड करके और उनको घ्रैंड कर लीजिए यानि की पीष लीजे पीषने के बादा आपको क्या करना है शाम को जब सोने जा रहे हो उस वक्त एक गिलास पानी में 7-8 पत्तियों के उस जूस को रस आपको पीना है और ध्यान रखना है कि वो और शद ही पीने के बाद आपको एक घंटे तक कुछ भी खाना या पीना नहीं है ताकि वो और शद ही आपके शरीर पर सही धंग से कार्य कर पाए ताकि आप स्वस्थ हो जाएं इस प्रियोक आपको लगभग 10-15 दिन लगातार करन इस प्रकार से इस क्रम को जारी रखिए आपके डाइबिटीज का टेस्ट हो ही रहा होगा तो आप देखेंगे कि आपका डाइबिटीज जो है वो कंट्रोल में आने लग गया धीरे धीरे कंट्रोल भी हो जाएगा अगर आप नियमित रूप से इस और शदी का प्रियोक कर लगते रहते हैं तो तो ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए अगले एपिसोड में हम आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्तो पूंज जानकारी को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों